तो और मेरे प्यारे भाइयों, कैसे हैं आप लोग? मैं लेकर चुका हूँ एक न्यू वीडियो और इस वीडियो में आपको दिखाने वाला हूँ दोस्तों, हमारे पास जो है T F T display three ninety K T M Duke का आया हुआ है। मतलब कि DUKE 390 का टी एफ टी मीटर आया हुआ है, जिसको हम लोग रिपेयर करने वाले हैं इस वीडियो में, ठीक है। बाकी इस मीटर में प्रॉब्लम ये है कि भाई आप लोग को पता ही होगा कि जो इसका टी एफ टी डिस्प्ले होता है वो पानी और धूप के मिक्स होने की वजह से जो मीटर का डिस्प्ले होता है वो फेड हो जाता है। बाकी आपको मैं ऑन करके भी दिखा देता हूँ क्या कंडीशन है, और जब बन जाएगा तो भी आप लोग देखिएगा कंडीशन कितना अंतर रहेगा इसमें। बाकी मैं ऑन करके आपको दिखाता हूँ, ये देखिए इसका जो डिस्प्ले भाई पूरा फेड हो गया है। दो तरह के डिस्प्ले आती हैं, एलसीडी और टीएफटी, ठीक है। मीटर की दुनिया में जब तक, जहाँ तक मुझे जानकारी है, एलसीडी आती है जो कि भाई ब्लैक एंड वाइट होती है, और एक टीएफटी आती है, ठीक है। तो इन दोनों डिस्प्ले का भाई ज़्यादातर प्रॉब्लम आता है कि जो ये डिस्प्ले होता है बीच में से फेड होना स्टार्ट हो जाता है, क्योंकि भाई धूप और पानी में ज़्यादातर ये रहता है और ये पूरा नेकेड होता है, इस वजह से ये ज़्यादातर प्रॉब्लम देखने को मिलता है। बाकी इस मीटर को मैं अच्छे से चेक कर ले रहा हूँ कि कोई दिक्कत और भी तो नहीं है। और इसमें एक और सिस्टम है भाई कि इसका जो ब्राइटनेस होता है वो ऑटोमेटिक चेंज हो जाता है, मतलब कि आप दिन में चलाओगे तो दिन का कलर दिखेगा, रात में चलाओगे तो रात का कलर दिखेगा। बाकी मैं आपको दिखाऊंगा कौन सा सेंसर की वजह से ये पॉसिबल होता है। और इसका जो मैंने डिस्प्ले भाई उसको बाहर निकाल लिया है, इसमें जो है पत्ते वाली डिस्प्ले लगती है, जो कि भाई मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखो, ये पीछे पत्ता है और ये पत्ते को इंग्लिश में बोलते हैं भाई स्ट्रिप, ठीक है। तो ये स्ट्रिप वाली डिस्प्ले होती है। बाकी पीछे भी आप देख सकते हो यहाँ पे टीएफटी लिखा हुआ है। और ये काफ़ी भाई बहुत ही नाजुक डिस्प्ले होता है। ये आप अगर मीटर की दुनिया में भाई नए हो तो बिल्कुल ट्राई मत करना, नहीं तो भाई आप नुकसान करा लोगे, क्योंकि भाई जो चल रहा है वो भी नहीं चलेगा, ठीक है। इसमें आपको बहुत ही ज़्यादा एक्सपीरियंस की ज़रूरत है भाई अगर इसको आप रिपेयर कर रहे हो तो, क्योंकि इसका जो डिस्प्ले होता है बहुत ही बहुत ही पतला होता है। समझ लो कि पेपर डिस्प्ले होता है, पेपर उससे थोड़ा सा मोटा होता है वो, और बहुत ही कमज़ोर होता है भाई, ठीक है। तो उसको बहुत ध्यान से करना होता है। बाकी मैं इसको ऑन करके दिखा देता हूँ एक बार और कि इसका कंडीशन क्या है। उसके बाद मैं इसको रिपेयर करूँगा और आपको दिखाऊंगा भाई रिपेयर होने के बाद क्या कंडीशन होता है, ठीक है। और ये यूट्यूब पे काफ़ी कम लोग वीडियो डाले हैं, ज़्यादातर भाई आप मेरा ही वीडियो पाओगे, क्योंकि भाई रिपेयरिंग का मैं ही अकेला वीडियो डाला हूँ। बाकी लोग जो भी वीडियो डाले हैं सब मीटर को एक्सचेंज कर दिए हैं और उसके बाद आपको दिखा दिए हैं, और रिपेयरिंग बहुत कम लोग किए हैं इसको, ठीक है। तो ये देखिए मैं इसको ऑन करके आपको दिखा रहा हूँ और आप खुद देखिए कैसा फेड हुआ है। एक मिनट, कनेक्शन मेरा थोड़ा गलत लग गया। इसका जो मदरबोर्ड होता है दोस्तों ये ख़राब हो जाए तो बहुत कम चांस है रिपेयर होने के, क्योंकि भाई बहुत ही ज़्यादा कंपोनेंट है और इसको समझने के लिए भाई बहुत ही ज़्यादा माइंड चाहिए। तो हम भाई उतना दिमाग लगाना चाहते नहीं हैं, हम डायरेक्ट मीटर ही चेंज कर देते हैं।
लेकिन जो TFT का मामला भाई तो इसको हम लोग रिपेयर ही करेंगे। एक मिनट भाई, कनेक्शन थोड़ा मेरा गड़बड़ है। ये देखिए, अब ये कंडीशन आप लोग देख सकते हो दोस्तों कि ये जो डिस्प्ले भाई वाइट दिख रहा है और इसका जो सेंसर है भाई उसको चेंज कर दें, मतलब बंद कर दें, तो ये जो डिस्प्ले भाई अपने आप ऑटोमेटिक जो है ब्लैक कलर में हो जाएगा, मतलब थीम चेंज होते रहता है इसमें। तो थीम चेंज होने के कारण ही इसमें पत्ते वाला डिस्प्ले का यूज़ किया गया है। ये देखिए ब्राइटनेस भी कंट्रोल होता है इससे। यहाँ पे सेंसर लगा है, इसको जैसे हम लोग ढक दे रहे हैं तो अंधेरा हो रहा है, और अंधेरा हो रहा है तो ये जो ब्राइटनेस है वो ऑटोमेटिक कम हो जा रहा है। तो बहुत ही बढ़िया इसमें फीचर दिया है। और इसका जो कीमत है भाई तीस हज़ार रुपये का ये पड़ता है। और दोस्तों इसको जो है मैं रिपेयर करके आपको दिखाता हूँ कि भाई कैसे ये रिपेयर होगा, और उसके बाद आप कंडीशन में आप खुद मैच करना। ये देखो आप, थीम चेंज हो जा रहा है भाई ऑटोमेटिक। और उसके बाद जो है आप लोग देख ही सकते हो। अभी मैं इसको रिपेयर करके डायरेक्ट आपको दिखाना चाहता हूँ। फ़िलहाल मैं एक और चीज़ दिखा देता हूँ कि इसका जो डिस्प्ले भाई वो अंदर से कैसा दिखता है। तो इसको मैं फिर से बाहर निकालता हूँ और आपको भी दिखाता हूँ दोस्तों। पहले तो भाई बहुत ही आराम से इसको निकालना रहता है, क्योंकि एक भाई ने निकाला था और उसका जो पूरा स्ट्रिप था वो कटा हुआ था। मैं आगे वीडियो भी लेकर आऊँगा उसका, तो पूरा फट गया था वो, उसका जो स्ट्रिप होता है तो वो बाद में मुझे रिपेयर करना पड़ा, बहुत ही ज़्यादा मेहनत पड़ा। तो भाई जितना सेफ निकालोगे उतना मेरे पे मेहनत कम पड़ेगा और आपका भी पैसा बचेगा, ठीक है। बाकी ये जो डिस्प्ले भाई ये मैं रिपेयर करके डायरेक्ट आपको दिखाता हूँ। तो ये देखिए, ये मैंने रिपेयर कर दिया दोस्तों, आप लोग देख सकते हो कितना एचडी दिख रहा है और रेडी टू रेस लिख रहा है और सब कुछ अच्छे से विजिबल हो रहा है। बाकी यहाँ पे जो थोड़ा सा स्क्रैच है, क्योंकि भाई कस्टमर इसके पहले शायद खोलने की कोशिश किए हैं या फिर कुछ ना कुछ किए हैं, या फिर कहीं ना कहीं से मतलब शिपिंग में ही कुछ ना कुछ हुआ है जिसकी वजह से थोड़ा सा लाइनिंग आ गई है, लेकिन उससे कोई दिक्कत नहीं है, ज़्यादा वो लाइनिंग नहीं है, हल्का सा एकदम बारीक सा दिख रहा है, ज़्यादा ध्यान देखने से तभी हो रहा है। और इसका कवर भाई मुझे बहुत ही मशक्क़त करने के बाद ये निकालना पड़ा, और क्योंकि भाई ये डायरेक्ट खुलता नहीं है, पूरा जो है हल्का हल्का फाड़ना पड़ता है यहाँ से, उसके बाद ये कवर निकलता है। तो भाई कवर तो भाई आपका थोड़ा सा डैमेज होगा, ये तो भाई कंफर्म है, ठीक है। बाकी हम तो भाई चाहते ही कि आराम से निकले, अगर नहीं निकलता है तो थोड़ा बहुत डैमेज करना पड़ता है तभी ये निकलता है, क्योंकि भाई बहुत बहुत ही अच्छे से ये पकड़ा रहता है। बाकी आप लोग क्वालिटी चेक कर सकते हो दोस्तों कि कैसा लग रहा है। अगर आपके पास भी TFT वाला डिस्प्ले है, मीटर है, तो आप रिपेयर करा सकते हो दोस्तों बेफिक्र, क्योंकि भाई ये खबर थी कि भाई ये रिपेयर नहीं होता है, लेकिन भाई अब हम आ गए हैं तो ये रिपेयर पॉसिबल है। बाकी भाई मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए वीडियो को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए हमारे यूट्यूब चैनल को, और हम भाई मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट मीटर का वीडियो लेकर आते हैं और आपको दिखाते हैं। ठीक है भाई, तो मैं चलता हूँ, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।